दोस्तों नमस्कार, JASSI TECH में आपका हार्दिक स्वागत है। अक्सर हम सुनते हैं nifty 50 के बारे में, तो आइए आज समझते हैं कि nifty 50 होता क्या है और ये कैसे काम करता है। देखिए, nifty 50 जो है एक benchmark Indian stock market index है। अब आप लोग कहेंगे ये benchmark Indian stock market index का मतलब क्या हुआ? ये वो इंडेक्स है जिसके उतार चढ़ाव से हमको पता चलता है कि मार्केट मंदी में है या तेजी में है। अब इसमें है क्या क्या? इसमें है 50 लार्ज इंडियन कंपनीज के स्टॉक्स जो कि लिस्टेड है एनएसई पर। टॉप 50 कंपनीज के स्टॉक्स हैं। एक ऐसा इंडेक्स है जिसमें 50 लिस्टेड कंपनीज जो टॉप हैं उनका एक इंडेक्स है। अब आप कहेंगे कि सर अगर 50 का इंडेक्स है तो क्या उनकी एवरेज सबकी बराबर ही ली गई है? क्या उनको सबको एक ही वेटेज दिया गया है? जी नहीं, सबको अलग-अलग वेटेज दिया गया है। जैसे किसी भी इंडेक्स में आपकी बुक में अगर कोई मैथमेटिक्स का चैप्टर्स हैं, 10 एक इंडेक्स में चैप्टर्स हैं, तो सभी चैप्टर्स को अलग-अलग वेटेज दिया जाता है। कोई 10 नंबर का आएगा, किसी में से 5 नंबर का आएगा। ऐसे ही ये जो 50 इंडियन कंपनीज हैं, लार्ज इंडियन कंपनीज हैं, उनको भी अलग-अलग वेटेज है। वो वेटेज किसके ऊपर आधारित है? मार्केट कैपिटल के ऊपर, मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर आधारित है। ये 1996 में लॉन्च हुआ था nifty 50। अब ये रही वो कंपनीज जो कि nifty 50 में एज ऑन थर्टीएथ अगस्त 2022 है। इसमें रीबैलेंसिंग होती रहती है जो कि हर 6 महीने में होती है। अब इस समय अगर आप देखेंगे तो इसमें अदानी पोर्ट्स जैसे स्टॉक्स हैं, Asian Paints, Coal India, H D F C, H D F C bank, I C I C I bank, N T P C, Nestle India, J S W steel, Sun Pharma, Apollo hospitals, Wipro, H C L technologies, Infosys, Divi's labs, Britannia industries, Hindalco. तो अगर मोटा-मोटा देखें तो हम इसमें हर तरह का स्टॉक है, चाहे वो बैंकिंग सेक्टर है, चाहे वो, अ, एफ एम सी जी सेक्टर है, चाहे वो ऑटो सेक्टर है। जैसे ऑटो सेक्टर के स्टॉक्स हैं, मैंने नाम नहीं लिए, बजाज ऑटो, ठीक है, ब-, और आपका हीरो मोटोकॉर्प, आयशर मोटर्स लिमिटेड, ठीक है। ऐसे ही एफ एम सी जी के I T C limited, Nestle India, Britannia, Hind Unilever, ये सब जो हैं ये आपको मालूम है एफ एम सी जी सेक्टर के हैं। ऐसे ही Tata Motors, Mahindra and Mahindra auto sector के स्टॉक्स हैं। आगे बढ़ते हैं। क्या जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि सभी की क्या वेटेज एक है? जी नहीं, उन सबकी वेटेज एक नहीं है। तो अगर निफ्टी की वेटेजेस देखी जाए तो सबसे ज्यादा weightage as on thirtieth August 2022 में है रिलायंस के पास। रिलायंस के पास मोटा-मोटा कोई पौने बारह परसेंट का वेटेज है। H D F C bank उसके बाद आता है, आई सी आई सी आई बैंक, और वेटेजेस आपको सामने दिखाई दे रही हैं, क्या परसेंटेज शेयर है वो आपके सामने, सबके सामने रखा हुआ है। अब लार्सन एंड टुब्रो जैसी जो टॉप 10 कंपनीज में आता है उसका सिर्फ और सिर्फ लगभग तीन परसेंट के करीब ही रोल है। अब जो 40 कंपनीज हैं उसमें से कुछ आधा परसेंट वाली हैं, कुछ पौना परसेंट, कुछ एक परसेंट, कुछ दो परसेंट वाली कंपनीज हैं। तो अगर मोटा मोटा अगर हमको हेल्थ ऑफ nifty 50 देखना हो तो आपको मालूम है टॉप फाइव स्टॉक्स जो हैं वही बता देंगे। अगर वो तेज हैं तो मोटा मोटा यही मान लीजिए कि nifty 50 भी तेज होगा, मार्केट भी तेज ही होगा। तो आप हिसाब लगा सकते हैं कि ये जो टॉप फाइव कंपनीज है कितनी बड़ी हैं, जिनका इतना स्ट्रॉन्ग, इतना सॉलिड वेटेज है vis-a-vis the other 45 companies. So these are huge huge companies. अब दोस्तों अगर SECTORAL WEIGHTAGE देखें तो Financial Services यानी कि बैंकिंग एंड फाइनेंस सर्विसेज का बहुत बड़ा वेटेज है nifty 50 में। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, उसके बाद oil gas and consumable fuels का, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स का, ऑटोमोबाइल सेक्टर का, हेल्थ केयर, तो वो भी मैंने वेटेज दे दिया है सेक्टर वाइज वेटेज जो है एज ऑन अगस्त थर्टीएथ ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ताकि आपको ज्ञान रहे कि सबसे ज्यादा वेटेज किसका है फाइनेंशियल एंड बैंकिंग सेक्टर का। तो और आपको मालूम ही है जब बैंक्स चलते हैं तो पूरे का पूरा निफ्टी को भी वो लेके चलते हैं, क्योंकि एच डी एफ सी बैंक और I C I C I bank top three stocks में है अपार्ट फ्रॉम रिलायंस। ये दो स्टॉक्स बहुत स्ट्रॉन्ग पार्टिसिपेंट्स होते हैं nifty 50 का भी। अब दोस्तों ट्रेड टाइमिंग्स आपको मालूम ही है, सवा नौ से साढ़े दस होते हैं। तो अब आपको मैंने आप यही बताने की कोशिश की है कि किस तरह से आपको nifty 50 को व्यू करना है, वो है क्या nifty 50. तो मोटा-मोटा मैंने आपको बता दिया है, बाकी आप जैसे-जैसे आगे बढ़ेंगे आपको बहुत जानकारियां मिलती रहेंगी। इसके बाद हम एक वीडियो और निकलेंगे, लेकर आएंगे जिसमें कि हम banknifty के बारे में चर्चा करेंगे। आशा करता हूं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और दोस्तों सब्सक्राइब करना वीडियो को, चैनल को बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप लोगों ने इतना समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, नमस्कार और आपका दिन शुभ हो, यही मेरी मंगल कामना है।